जय श्री राम। प्रिय भक्तों, प्रिय भक्तों, कल किसी का कमेंट आया और कल क्या कई बार कमेंट आते हैं कि हम सोहंग मंत्र के साथ राम नाम जप कर सकते हैं, और कई ऐसे भी कहते हैं कि आप कभी सोहंग बताते हो, कभी राम नाम बताते हो, कंफ्यूज करते हो, किसका जप करें, क्या करें, हम तो परेशान हैं। ठहरिए, सभी परेशानियों का समाधान है। पहले आप ये समझ लीजिए कि राम और सोहंग मंत्र या सोहम, जिसको जो भी आप बोलते हो, बात एक ही है, वो अलग नहीं है। सोहंग मंत्र का नाम उसको दे दिया गया है, राम मंत्र का नाम उसको दे दिया गया है, लेकिन वो है एक ही चीज़। वो एक ही चीज़ क्या है? वो है अजपा। और अजपा क्या है? अजपा का मतलब जिसको जपा नहीं जा सकता, जिसका ध्यान किया जाता है, और वो हमारी श्वासें ही हैं, वो निरंतर चल रही हैं, वो अजपा है, अपने आप हो रही हैं। अब सोहंग मंत्र का नाम इसलिए दे दिया क्योंकि जब हम श्वास छोड़ते हैं तो हंग की ध्वनि आती है, और जब लेते हैं तो सो की या सह की आती है। तो ये बन गया हंस, और हंस यानी कि हंसों, हंसों का उल्टा हो गया सोहंग। तो ये तो हुई कि जो प्राकृतिक ध्वनि आती है वो। और राम सबको सुख देने वाला है, और राम हम सबके अंदर रमण करता है, राम हमारे हृदय में छुपा हुआ है, राम हमारी श्वासों में घुला हुआ है, तो इसीलिए उसको राम नाम भी कह दिया गया है। लेकिन मेन है श्वास। अब श्वासों का ध्यान अब प्राकृतिक जो चीज़ है उसके साथ करोगे तो थोड़ा अधिक और जल्दी लाभ मिलेगा। प्राकृतिक है सो और हंग, यानी कि हंस मंत्र या सोहंग मंत्र। लेकिन राम और मैं के साथ करोगे, राम के साथ, तो भी वही बात है, क्योंकि मेन तो श्वास है। क्योंकि इस श्वास पे आप शुरुआत में डायरेक्ट ध्यान नहीं लेके जा सकते, क्योंकि मन का काम है भागना, तो मन भागेगा। मन को एक सहारा चाहिए, उस सहारे के लिए सो और हंग या रा और मैं बना दिया, बता दिया गया है संतों ने। तो आपका विश्वास रा और मैं पे, राम पे है तो रा और मैं बोले श्वास में, और सोहंग पे है तो सो और हंग बोले। ध्यान आपकी श्वासों पर रखें, मन को श्वास के ऊपर टिका दें, बस यही है अजपा। ये हो अपने आप रहा है, बस आपको मन से उन सांसों को देखना है। ये दुनिया का सबसे सर्वश्रेष्ठ जप है। इससे आप वहाँ तक पहुँच जाओगे जो आपकी श्वासों को चला रहा है, यानी कि परमात्मा तक। श्वास श्वास को देखते देखते वो सत्य प्रकट हो जाएगा जिससे बढ़कर कुछ भी नहीं है, क्योंकि जो सुख पाया राम भजन में सो सुख नहीं अमीरी में, मन लाग्या मेरा यार फकीरी में। तो राम भजन में वो सुख है, यानी कि जो श्वासों का ध्यान करोगे राम के साथ तो आपको वो आनंद आएगा जिसका ये वाणी वर्णन नहीं कर सकती, क्योंकि वाणी से बोलने से आपको आनंद नहीं मिल सकता। जैसे भोजन की थाली रखी है और वाणी से कहते रहो मैं खाऊंगा मैं खाऊंगा, तो कहाँ भूख मिटेगी। ऐसे ही इस मन भी ये जन्मों का भूखा है, इसको खाना खाना है। और खाना क्या है? खाना ये है कि आप इसे श्वासों के साथ टिका दें मन को, तो ये तृप्त हो जाएगा, इसको शांति मिलेगी, परमानंद की प्राप्ति होगी और फिर ये कहीं जा नहीं पाएगा। तो आप इस चक्कर में ना पड़ें। हम राम नाम इसलिए कई बार बताते हैं क्योंकि जो नए साधक हैं उनको उंगली पकड़ के चलना चलाना पड़ता है, तो उनको राम नाम बताया जाता है, क्योंकि वो सोहंग को जानते ही नहीं। सोहंग तो बहुत उच्च कोटि के साधकों के लिए है, जो ये जान गए हैं कि श्वासों का जप क्या होता है, अजपा क्या होता है, तो वो सोहंग मंत्र के साथ करें। नहीं, जो शुरुआती है वो राम नाम के साथ भी करेंगे तो भी आपको वही लाभ मिलेगा। थोड़ी देर लग सकती है लेकिन लाभ बराबर मिलेगा। और जब बाद में बहुत आप उच्च बढ़ जाओगे नाम जप करते करते, तो ये सोहंग भी छूट जाएगा और ये ना राम भी हट जाएगा। मतलब कि आपको फिर बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी मन से सोहंग, मन में जो बोलते हो या राम है, फिर आपका ध्यान ऑटोमेटिकली अपने आप ही दिन भर सब कुछ करते करते सांस पर जाएगा और वही उच्च स्थिति है नाम जप की। आप जब पहुंच जाएंगे खुद ही आप जान पाएंगे, बताने से नहीं समझ पाएंगे, क्योंकि ये विषय बताने समझाने का नहीं होता, ये अनुभव का होता है। तो बस आप राम नाम या सोहंग मंत्र का जप श्वासों के साथ करना शुरू करें। कोई भी फिर भी आपका प्रश्न है तो आप कमेंट कर सकते हैं। हमारा एकमात्र उद्देश्य है कि आपकी अध्यात्म से संबंधित शंकाओं का हम समाधान करें और आपको भगवान नाम से जोड़ें। अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम प्रिय भक्तों।